बीजिपी ने एक बार फिर से आम आदमी पार्टी पर रिहडी पट्री वालों से उगाही कारूप लगाया बीजिपी सांसत प्रवेश वर्मा ने बकाइदा इसका एक वड्यो भी जारी किया आम आदमी पार्टी के पारशट देशराज पर रहडी पत्री वैलों से उगाही करने कारोप रगा है उन्होंने कहा है कि इस मामले में उन्होंने इलाखे के DCP को शिकायत दी है आप पारशट को उन्होंने बरखास करने की मांग की प्रवेश वर्माने CMK जीवाल पर भी जब से NCD के सत्ता में आये हैं तब से आम आदमी पार्टी के लोग शेत्रों के वीकली बजार में वहां के रेडी पट्री वालों से पैसे की उगाई करना शुरू कर दिया है इससे शरम की बात क्या हो सकती है कि जो सबसे गरीब आदमी उसको भी नहीं छोड़े आदमी से 500-500 रुपया केवल एक दिन का शाम का इखटा किया जा रहा है एक रेडी वाले से तो क्या एक रेडी वाला 500 रुपय कमाता है शाम का और उसको धंकी दी जाती है अगर पैसा नहीं देंगे तो कल से रेडी नह करें लगने दिना तो आदमी पार्टी के लोगों को क्या बिला कि ऑसी हरो जितना लाखों रुपय कहतकर कर किसकी ज्य जयरा है क्या था कि तो आँद में पार्टी को इसका जवाब देने चाहिए केजरिवाल और जबांद देना चाहिए आज हमारे शेतर के DCP को मैंने शिकायत की है कि आप इस वीडियो को देखी और वहाँ पे रेडी पट्री वालों के ब्यान लीजिए और इस आदमी को तुरण वहाँ पर गिरिफतार होना चाहिए और ना केवल वाट प्रेजिडेंट गिरिफतार होना चाहिए बल्कि आम आदमी पार्टी को आज ही अपने निगम पार्षद को बर्खास करना चाहिए इससे साफ साफ सबूत और क्या मिल सकता है आप तो दोनों तरफ से बराबर की राजनेती आरोप प्रत्यारोप हो रहे हैं बिल्कुल देखिए आम आदमी पार्टी के बरिष्ट नेता और राजसभा सांसत संजे सिंग ने आज प्रेसवारता करके कई गंभीर आरोप केंद सरकार पर और एडी पर लगाएं उन्होंने कहा कि जिस तरीके से जाच जेंसियों ने बताया कि 100 करोड का घोटाला कतित सराब घोटाले के तहत किया गया है साउथ लावी से 100 करोड रुपय लिये गये थे लेकिन जब उस मामले की जाच हुई और जब कोड में सबूत पेस करने की बात आई तो वो घोटाला 30 करोड का हो गया हलाकि जब 30 करोड के सक्ष पेस करने की बात आई तो वो घोटाला 6 लाग का हो गया और अब एक नया आकड़ा आया है जाच एजंसियों की तरफ से कि 17 करोड का घोटाला हुआ है हलाकि एक के बात एक जो फीगर सामने आ रहे हैं वो बदले हुए हैं और यही वज़य है कि एक के बाद एक नया आकड़े जाच एजंसियों की तरफ से पेस किये जा रहे हैं ताकि जो लोग जेल के अंदर हैं उन्हें और ज्यादा जेल में रखा जा सके क्योंकि कोई घोटा दिल्ली के अंदर हुआ नहीं है सिर्फ ये मन गढ़ंत आरोप लगाये गए हैं और सबसे बड़ी बात उन्होंने कहा कि जिस तरीके से ED और CBI गवाहों पर जबरन दबाव डाल करके उनका बयान दर्च करा रही है उन्होंने तो यहां तक कहा कि बयान अधिकारी लिखते हैं और उस पर साइन आरोपियों से कराये जाते हैं यहीं नहीं रुके वो उन्होंने कहा कि जो आरोपी हैं उनके परिजनों को धमकाया जा रहा है दराया जा रहा है और जबरन उनसे बयान लिये जा रहे हैं कि कहीं ना कहीं किसी तरह से हम आम आदनी पार्टी को घेर सकें मु आक्ष्य यानि उसका जो सबूत है वो उनके पास आया है और भारी संख्या में सबूत उनके पास है और आने वाले वक्त में वो देश के सामने उन सबूतों को रखेंगे और कोड के सामने भी रखेंगे कि किस तरीके से जाच एजनसिया अपने अधिकार का दुरुपयोग कर रही है और किस तरीके से आरोपियों पर दबाव बना रही है कि वो जूटे बयान दें ताकि दिल्ली सरकार पर और आमादनी पार्टी पर करवाई की जा सके तो कहीं न कहीं आज बड़े आरोप संजेश सिंग ने लगाए है लेकिन उन आरोपों में कितनी सच्चाई है ये तो जब वो साथ देश के सामने पेस करेंगे तब पता चलेगा ठीक है तरुन भी हमारे साथ जुड़े हुए है तरुन आज ज जहां से आम आदीपार्टी के विधायक हैं देशराज राघव और वहां पर वौड अध्यक्ष आम आदीपार्टी के हर वौड के उपर अध्यक्ष भी है ताकि उनके पार्षत के उपर निग्रानी भी रखी जा सके हैं और अगर वो कुछ गलत गतिविदियों के अंदर स तो वो पार्टी कार्डर को उससे आगहा कर सके तो राकेश अगरवाल का एक फेस्बुक पेज सबसे पहले परवेश साहिप सिंग वर्मा जो की पश्चमी दिली से बीजेपी के सांसद हैं उन्होंने दिखाया सबसे पहले तो उन्होंने प्रेस कॉंफरेंस में एस्टैब्ल हो गया कि राकेश अगरवाल आम अधिन पार्टी से जुड़ा हुआ है और बिंदापुर वाड का वो वाड अध्यक्ष है तो एक वीडियो जारी किया गया उस वीडियो के अंदर ऐसा ही प्रतीत हो रहा था जो दावा किया जा रहा है कि यह राकेश अगरवाली है जो रे वासन के पार्षत को जब बीजेपी में शामिल करवाया गया था वो आम अधिन पार्टी से चुनाव जीती थी और उनके पती पहले बीजेपी के पार्षत थे लेकिन बीजेपी ने जब टिकेट नहीं दिया तो आम अधिन पार्टी में चले गए वोमें सीट थी और आम अ जताओं की तरब से परवेश साहिप सिंग वर्मा को तो सबसे पहले तो उन्होंने वह अला इंसिडेंट बताया और यह अला इंसिडेंट जब शेर किया तो एक वीडियो भी सांजा की जिसके अंदर राकेश अगरवाल जो की बहुत अध्यक्ष है ताकि उनके आरोपों को व सबसे गरीब तपका है आम आदमी हैं असल माइनों के अंदर उससे आम आदमी पार्टी के पार्षद के इशारे के उपर उनका वॉड अध्यक्ष उगाही कर रहा है DCP के उन्होंने शिकायत दी है कि राकेश अगरवाल की गिरफतारी होनी चाहिए और राकेश अगरवाल के बहाने उन्होंने सिटिंग पार्षद देशराज रागव की बरखास्तकी की भी मांग की है और यह कहा है कि इस तरह के अगर वीडियो बीजेपी के किसी नेता की तरफ से की नेता के जारी होते हैं यहां मादनी पार्टी के कारे करता हमारे पास लेकर आते हैं तो हम कारवाई करने से गुरेज नहीं करेंगे चुकि यह काम दिल्ली वालों को करने की नसीहत दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केज्रिवाल की तरफ से ही दी गई थी कि आप वीडियो बना लेना रिश्वत देने या लेने से मना मत करना और उसके बाद फिर कारवाई हम पर छोड़ देना तो उसी के उपर तंच करते हुए परवेश साहिब सिंग वर्वा ने कहा है कि अब ये वीडियो जब पब्लिक डोमेन के अंदर है तो पार्षत को पार्टी से निकाला जाना चाहिए उसकी बरखासगी होनी चाहिए और राकेश अगरवाल के उपर भी पुलिसिया कारवाई होनी चाहिए ठीक है बलराम अब एक चीज बिताएगा हमने अधिकारों को देखा ट्रांसफर पोस्टिंग का अधिकार मिलने के बाद से सियासी बयान बाजियां तेज हुई अधिकार तो मिल गए अधिकारी नहीं मिले है वो सुनते ही नहीं है मामला सुप्रीम कोर्ट पहुँच गया बीजेपी भी आकरामक है वो थपड कांट की बात करती है तो हम एक चीज देख रहे हैं कि दिल्ली में जिस तरह से गर्मी बहुत तेज है सियासी गर्मी भी उतनी ही तेज हो चुकी है जैसे अभी हमारे सायोगी बता रहे थे कि आरोब प्रत्यारोब का सिलसिला लगातार चारी है जब MCD में बीजेपी की सरकार थी तब यही आमादनी पार्टी कहती थी कि बीजेपी के जो पारसद हैं वो लिंटर मैंड के नाम से जाने जाते हैं यानि भ्रष्टाचार चरम सीमा पर है MCD के अंदर और अर्बिंद केजरिवाल जी ने ये गरंटी दी दी दिली की जनता को कि अगर हम MCD में सरकार बनाएंगे तो हम MCD में भ्रष्टाचार को खत्म करेंगे और उन्हों ने उसको ले करके कवायत भी शुरू की लेकिन जिस तरीके से अभी हमारे सायोगी बता रहे थे कि एक वीडियो जारी करके BJP के सांसंद ने गंभीर आरोप लगाए और कहा कि जो मौझूदा पारसद है आमादनी पार्टी की उनकी भी सनलिप्तता है तो कहीं न कहीं ये वीडियो कितना सच है इसकी भी जाच होनी चाहिए और जाच के आधार पर आगे की करवाई होनी चाहिए क्योंकि आरोप लगाना आसान है लेकिन आरोप को साबित करना बेहत कठिन है क्योंकि आरोप तो कई लगाए गए हैं आप देखिए आज संजे सिंग ने आरोप लगाया कि हमारा सप्रिमेंटरी चार्जीट में तीन जगे नाम डाला गया लेकिन जब हमने एडी को नोटीस भेजा तो वो नाम मुआपस लिए गए और वो कहा गया कि भूल बस नाम डाले गए तो कहीं ना कहीं जो आरोप है वो दोनों पार्टियों की तरफ से लग रहा है लेकिन अब दिल्ली की जनता समझदार है वो जानती है कि आखिरकार जिस तरीके से दिल्ली में गर्मी बढ़ रही है उसी तरीके से जो सियासी पारा है वो भी बढ़ रहा है और अब देखने वा पर्टी भी कोई मौका नहीं चोड़ती है बीजेपी को घेरने के लिए अब जिस तरीके से वादा किया गया दिली की जंता से केजरिवाल की तरब से उस वादे को किस तरीके से पूरा किया जाता है क्योंकि ब्रश्टाचार के खिलाप ही लड़ाई लड़कर के केजरिवाल दिली की सत्ता तक पहुँचे हैं और पंजाब में भी उन्होंने अपनी सरकार बनाई और धीरे धीरे पार्टी का बिस्तार किया तो ब्रश्टाचार एक बड़ा मुद्दा है लेकिन जिस तरीके से आरोप लगे हैं इन आरोपों पर आम आदनी पार्टी क्या कहती ये भी देखने वाली बात हैं अभी कोई खास प्रतिक्रिया तो नहीं आई है लेकिन तरुन ये प्रश्टाचार की जब हम बात करें तो जीरो टॉलरेंस की नीती अपनाने क्या दावाद जरूर होता है हम आदनी पार्टी की तरफ से और ये इस तरह का जबारूप लगा है ये ब जीनत आप बीजेपी की स्ट्राटीजी अगर देखें पिछले MCD चुनाव से पहले भी वो आदनी पार्टी की कोड स्ट्रेंथ जो ब्रश्टाचार की बात की जाती है कि एंटी करॉप्शन क्रूशेडर की भूमिका में CM अर्विन केजरिवाल अन्ना अंदोलन के वक्त थ जो इंडिया गेस करॉप्शन का मुव्मेंट चिडा तो बीजेपी सबसे जो मस्बूत पक्ष है आम अधनी पार्टी का उसी के ओपर डेंट करती हुई दिखाई दे रही है ऐसे ही नहीं आम अधनी पार्टी का इतिहास को दोहराने से उसे रोका गया है आकसर आम अधनी साल की एंटीन कंबेंसी बीजेपी के खिलाफ थी उसके बावजूद 104 सीटे बीजेपी जीतने के अंदर कामियाब हुई है और 135 सीटों के उपर आम अधनी पार्टी को उसने सीमित कर दिया है और एक परमुख जो इसका कारण रहा है वो ये है कि शराप घोटाले के उपर बीजेपी लगातार आकरामक प्रदर्शन करती आई है और आकरामक आरोप लगाती आई है और उससे पहले जो सतेंद्र जैन के वीडियो जारी किये हैं तो कही न कहीं जो आम अधनी पार्टी की कोर कंपिटेंसी है उसकी सबसे स्ट्रॉंग पिच है उसी को कमजोर करने की बीजेपी कोशिश कर रही है और अभी तक बीजेपी को इस पक्ष के अंदर इसलिए भी कामियाबी मिल पाई है कि MCD के नतीजे इस और संकेत दे रहे हैं कि लगातार अगर प्रहार किया जाता रहा तो बैक फूट के उपर आमादी पार्टी को इस मुद्दे के उपर धकेरा जा सकता है और शायद यही वजे है कि यह बहुत बड़ा स्टिंग नहीं था या बहुत बड़ा वीडियो नहीं था कोई वाड लेवल का पदा दिकारी है अगर वो रेडी पट्री वालों से उगाई कर रहा है तो एक सांसद उस आरोप को वैलिडेट करता हुआ आमादी प पर लेता है तरुम शॉट में बिल्कुल शॉट में बिल्कुल क्योंकि कॉंकि कॉंग्रेस दिली के अंदर लगभग खत्म हो चुकी है चूंकि गरीबों की वो पार्टी मानी जाती है लिहाजा जो उसका पूरा वोट बैंक था वो लगातार अब आमादी पार्टी में शि जो गरीब तपका है जो आमादी पार्टी का कॉर वोट बैंक है उससे भी उगाही करने से गुरेज नहीं कर रही है चीक है तो मेसेजिंग के लड़ाई ज्यादा बड़ी है बहुत शुक्री आप दोनों का जुड़ने के लिए